हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग आप सभी को, और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने Dainik Study Point YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना हरियाणा Gk के कठिन प्रश्न रहेंगे। ओके, और देखिए ये भी आपके लिए एक टेस्ट रहेगा और लगभग ये ग्यारहवां टेस्ट है। इससे पहले दस टेस्ट डाल चुके हैं, यदि आपने अभी तक उनको नहीं देखा है तो उनको देखना। ओके, और देखिए आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप इसमें से कितने सही कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप HSSC के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इन कठिन प्रश्न वाली वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन है जो HSSC के सभी एग्जाम के लिए उपयोगी रहेंगे। इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखना और इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। देखिए कल जो वीडियो डाली थी इसमें ना दो क्वेश्चन के आंसर का पता किया था, जिसमें पहला क्वेश्चन था नांगल उत्थान सिंचाई योजना ये किस जिले की है, तो ये है अंबाला की और इसमें ऑप्शन सी सही है। और दूसरा क्वेश्चन है वह है पेपर सिटी से किस जिले को जाना जाता है, तो वह जाना जाता है यमुनानगर को और इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इन दोनों ही क्वेश्चन का जो सबसे पहले सही आंसर आया था वह आया था साक्षी जीरो वन का। तो साक्षी जीरो वन कॉन्ग्रेचुलेसन, आपने इन क्वेश्चनों का सबसे पहले सही आंसर बताया था। और देखिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में भी दो क्वेश्चन के आंसर का पता करेंगे, जिसका सबसे पहले आंसर आएगा उसके कमेंट को पिन कर दिया जाएगा और उसका नाम नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। आज का पहला क्वेश्चन है, देसी गाय का ए टू दूध बेचने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो देखिए इसमें ना आपको फाइव सेकेंड का टाइम दिया जाता है, आप अपना आंसर सोचना, उसके बाद जो सही आंसर रहेगा वो बता दिया जाएगा। तो देखिए देसी गाय का ए टू दूध बेचने वाला प्रथम राज्य है वह है हरियाणा और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, देखिए ये ना गाय के दूध की वैरायटी होती है, ये ए वन और ए टू। ठीक है, तो देखिए जो देसी गाय का दूध होता है इसमें ए टू नाम का प्रोटीन पाया जाता है और जो विदेशी गाय होती है उनमें ए वन का प्रोटीन, ए वन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। ठीक है, देखिए विदेशी गाय के दूध से ना कई प्रकार की बीमारियां होती हैं, जैसे हृदय रोग, कैंसर और भी कई होती हैं। लेकिन जो देसी गाय का ए टू दूध होता है इनसे ना ये सभी बीमारियां ठीक होती हैं। तो देसी गाय का दूध सबसे अच्छा है। और ये पहल ना वीटा वालों ने शुरू की है। वीटा वाले ये दूध पहुंचाने का काम करते हैं, ए टू दूध पहुंचाने का। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हरियाणा की कितने प्रतिशत भूमि लवणता से ग्रस्त है? ए है बत्तीस परसेंट, बी है तैंतीस परसेंट, सी है चौंतीस परसेंट और डी है पचास परसेंट। तो देखिए हरियाणा की बत्तीस परसेंट भूमि लवणता से ग्रस्त है और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में औसत तापमान कितना रहता है?
तो देखिए ये ना ग्रीष्म ऋतु का पूछा गया है। ग्रीष्म ऋतु में राज्य का औसत तापमान कितना रहता है? ए है छियालीस डिग्री सेल्सियस, बी है पैंतीस डिग्री सेल्सियस, सी है बीस डिग्री सेल्सियस और डी है पचास डिग्री सेल्सियस। तो देखिए राज्य में ग्रीष्म ऋतु का जो तापमान रहता है वह रहता है पैंतीस डिग्री सेल्सियस और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, लाला मुरलीधर का जन्म किस जिले में हुआ? ए है फरीदाबाद, बी है पलवल, सी है झज्जर, डी है मेवात। तो देखिए जो लाला मुरलीधर हैं इनका जन्म हुआ, ये हुआ पलवल में और इसमें ऑप्शन बी सही है। और ये कब हुआ था? तो देखिए ये हुआ था 1848 में, तो साथ में आपको ये तारीख भी याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार द्वारा लाला मुरलीधर को कौन सी उपाधि दी गई? तो देखिए ब्रिटिश सरकार द्वारा लाला मुरलीधर को जो उपाधि दी गई वे दी गई राम राय बहादुर आता है, देखिए यहाँ पर ये आएगा राय बहादुर, और दूसरी है केसर ए हिंद। तो ये दोनों ही उपाधियां दी गई थी, तो इसमें ऑप्शन सी आएगा। अगला क्वेश्चन है, लाला मुरलीधर ने अपनी सभी उपाधियां किसके विरोध में लौटा दी? ए है रोलेट एक्ट, सी बी है असहयोग आंदोलन, सी है भारत छोड़ो आंदोलन और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो लाला मुरलीधर हैं इन्होंने ना अपनी सभी उपाधियां रोलेट एक्ट के विरोध में लौटा दी थी और इसमें ऑप्शन सी सही, ए सही है। और देखिए ये कब लौटाई थी? तो ये नहीं, देखिए रोलेट एक्ट कब लागू हुआ था? ये हुआ था 1919 में और उसी टाइम इन्होंने अपनी उपाधियां लौटा दी थी। अगला क्वेश्चन है, पंडित श्री राम शर्मा का जन्म किस जिले में हुआ? ए है करनाल, बी है हिसार, सी है सिरसा और डी है झज्जर। तो देखिए जो पंडित श्री राम शर्मा है इनका जन्म हुआ, ये हुआ झज्जर में और इसमें ऑप्शन डी सही है। और इनका जन्म कब हुआ? तो ये हुआ था एक अक्टूबर 1899 में, तो साथ में आपको ये तारीख भी याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, राम सिंह जाखड़ का संबंध किस जिले से है? ए है झज्जर, बी है गुरुग्राम, सी है हिसार और डी है भिवानी। तो देखिए जो राम सिंह जाखड़ हैं इनका संबंध ये है झज्जर जिले से और इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए झज्जर जिले में ना लडायन गांव है, यहाँ से इनका संबंध है, तो साथ में आपको ये भी याद रखना है। और इनका जन्म कब हुआ था? तो ये हुआ था 1916 में, तो साथ में आपको ये भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मारकंडा नदी के मैदान को क्या कहते हैं? ए है बेट, बी है नैली, सी है घर और डी है चौ। तो देखिए जो मारकंडा नदी का मैदान है इसको कहते हैं बेट और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, घग्गर नदी के मैदान को क्या कहते हैं? ए है बेट, बी है नैली, सी है ताल और डी है भाबर। तो देखिए जो घग्गर नदी का मैदान है इसको कहते हैं नैली और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, धान का कटोरा किस जिले को कहा जाता है? ए है रेवाड़ी, बी है पंचकुला, सी है करनाल और डी है मेवात। तो देखिए धान का कटोरा जिस जिले को कहा जाता है वह कहा जाता है करनाल को और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, चमड़े की सफाई का मुख्यतः कार्य किस जिले में होता है? ए है जींद, बी है पंचकुला, सी है कैथल, डी है हिसार। तो देखिए चमड़े की सफाई का मुख्यतः कार्य होता है ये होता है जींद डिस्ट्रिक्ट में और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पशु भ्रूण प्रत्यारोपण की प्रयोगशाला किस जिले में है? ए है जींद, बी है गुरुग्राम, सी है सिरसा, डी है हिसार। तो देखिए पशु भ्रूण प्रत्यारोपण की जो प्रयोगशाला है ये है हिसार में और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, लेदर गारमेंट्स पार्क किस जिले में है? ए है फरीदाबाद, बी है मानेसर, सी है नूह और डी है सिरसा। तो देखिए जो लेदर गारमेंट्स पार्क है ये है नूह में और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, न्यू वुड टिम्बर इंडस्ट्री किस जिले में है? ए है यमुनानगर, बी है गुरुग्राम, सी है फतेहाबाद और डी है कैथल। तो देखिए जो न्यू वुड टिम्बर इंडस्ट्री है ये है ये है फतेहाबाद में और इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए जो टिम्बर इंडस्ट्री, टिम्बर मार्केट थी जो लकड़ियों के लिए फेमस थी वह थी यमुनानगर में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये अलग है। और न्यू वुड टिम्बर इंडस्ट्री ये अलग है, ये है फतेहाबाद में। और फतेहाबाद में ना एक टोहाना जगह है, वहाँ पर है ये, तो साथ में आपको इस जगह का नाम भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में कितने तरह के रेलवे गेज हैं? ए है तीन, बी है पाँच, सी है छः और डी है दस। तो देखिए राज्य में जो रेलवे गेज हैं ये है तीन तरह के और इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए वे कौन कौन से हैं, तो एक है ब्रॉड गेज, दूसरा है मध्यम गेज, तो साथ में आपको ये भी नाम याद रखने हैं, और तीसरा है नैरो गेज। ठीक है, तो देखिए ये तीन गेज हैं जो रेलवे गेज हैं, एक है ब्रॉड गेज, दूसरा है मध्यम गेज, तीसरा है नैरो गेज। तो साथ में आपको इन तीनों का नाम भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दाऊजी का मंदिर किस जिले में है? ए है अम्बाला, बी है भिवानी, सी है पलवल, डी है रोहतक। तो देखिए दाऊजी का मंदिर है ये है पलवल में और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के संग्रहालय में कितने नाथों का वर्णन है? ए है पाँच, बी है सात, सी है दस, डी है तीन। तो देखिए हरियाणा के कुरुक्षेत्र में नाथों का जो नाथों का वर्णन है ये है पाँच का और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए ये क्वेश्चन ना अभी पीछे मार्च और में जो एग्जाम चल रहे थे ना उनमें पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आपको ध्यान रखना है कि कुरुक्षेत्र विद्यालय में पांच नाथों का वर्णन है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के संग्रहालय में नाथों का वर्णन किस लिपि में है?
तो देखिए वह किस लिपि में है? ए है शारदा लिपि, बी है देवनागरी लिपि, सी है पंजाबी लिपि, डी है हिंदी लिपि। तो ये नाथों का वर्णन है, ये है शारदा लिपि में और इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए ये क्वेश्चन भी उस टाइम पूछा जा रहा था, मार्च, फरवरी मार्च में जो एग्जाम चल रहे थे उनमें। तो ये क्वेश्चन दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं, ये आपको ध्यान रखने हैं। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के संग्रहालय में पांच नाथों का वर्णन है और ये शारदा लिपि में लिखे गए हैं, तो ये शारदा लिपि भी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, रुक्मणी विवाह किस साहित्यकार की रचना है? ए है सादुल्ला, बी है ताऊ सांगी, सी है हरिदास और डी है बंसीलाल। तो देखिए जो रुक्मणी विवाह है ये है ताऊ सांगी की रचना और इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा हरिकेन के नाम से किसे जाना जाता है? ए है सचिन तेंदुलकर, बी है महेंद्र सिंह धोनी, सी है कपिल देव और डी है चंदगीराम। तो देखिए हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है, ये जाना जाता है कपिल देव को और इसमें ऑप्शन सी सही है। और कपिल देव का संबंध कहाँ से है? तो ये है चंडीगढ़ से, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला वाईफाई हॉटस्पॉट गांव कौन सा है? ए है गुमथला, बी है गुरावड़ा, सी है मुलाना और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हरियाणा का जो पहला वाईफाई हॉटस्पॉट गांव बना है ये बना है गुमथला और इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए ये गुमथला है कहाँ पर? तो ये है कुरुक्षेत्र में, तो साथ में आपको ये भी याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में नागरिक उड्डयन संस्थान स्थित है? ए है कैथल, बी है हिसार, सी है करनाल, डी है पंचकुला। तो देखिए हरियाणा के करनाल में नागरिक उड्डयन संस्थान स्थित है और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण एवं प्रदूषण के दृष्टिकोण से कौन सा अभयारण्य संवेदन संवेदनशील क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो देखिए ए है खपड़वास वन्यजीव अभयारण्य, बी है अबूबशहर वन्यजीव अभयारण्य, सी है बीर शिकारगढ़ वन्यजीव अभयारण्य और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए पर्यावरण एवं प्रदूषण के दृष्टिकोण से खपड़वास वन्यजीव अभयारण्य संवेदनशील क्षेत्र के अंतर्गत आता है और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए ये वन्यजीव अभयारण्य है कहाँ पर? तो ये है झज्जर में, साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। और देखिए झज्जर में एक और है, वह है भिंडावास, तो ये भी झज्जर में ही है, तो साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है। ओके, देखिए झज्जर में ना दो ही वन्यजीव अभ्यारण्य है और ये दोनों, एक है भिंडावास, दूसरा है खपड़वास। तो इन दोनों के पीछे ना वास आता है, तो ये आप ध्यान रखना, वास वास वाले दोनों झज्जर में हैं, बिल्कुल आसानी से याद हो जाएंगे ये ऐसे ही। और देखिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में है? तो देखिए जो महात्मा गांधी विद्युत तापीय परियोजना है ये ए है हिसार, बी है मेवात, सी है झज्जर, डी है जींद। तो देखिए ये है झज्जर में और इसमें ऑप्शन सी सही है। और ये बनी कब थी? तो ये बनी थी 2012 में। तो साथ में आपको ये तारीख भी याद रखनी है। ओके, देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है ये है, हाथी पुनर्स्थापना एवं अनुसंधान केंद्र किस जिले में है? ए है रेवाड़ी में, बी है भिवानी में, सी है यमुनानगर में, डी है मेवात में। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन है, बीरबारा वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में है? ए है फरीदाबाद, बी है गुरुग्राम, सी है पं डी सी है, देखिए ये सी आएगा और ये डी आएगा, सी है पंचकुला और डी है जींद। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों ही क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में करने हैं। और देखिए आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास आए। Thank you.